bihar में शराबबंदी अभियान को सफल करने की बड़ी जिम्मेवारी जीविका दीदियों के जिम्मे है। ग्रामीण विकास मंत्री Shravan Kumar ने जीविका दीदियों की जमकर तारीफ की। वहीं उन्होंने कहा कि जीविका दीदी समाज सुधार अभियान को लेकर बेहतर काम कर रही है। आने वाले समय में विभाग उनको और भी कई महत्वपूर्ण जिम्मेदारी देने का काम करेगी।
bihar में शराबबंदी अभियान को सफल करने में जीविका दीदी अहम रोल निभा रही है और लगातार जो खबरें आ रही है कि जीविका दीदियों का जो समूह है वो शराबबंदी अभियान को सफल बना रहा है। जो शराब पीने वाले लोग हैं या शराब बेचने वाले लोग हैं, वैसे लोगों को पकड़वाने का भी काम कर रही है। सर, जीविका दीदी काफ़ी अहम रोल निभा रही है। मुख्यमंत्री का जो सबसे ड्रीम प्रोजेक्ट है शराबबंदी अभियान, लगता है कि जीविका दीदी की जिम्मेवारी और बढ़ेगी।
देखिए, ये जो डिमांड है, शराबबंदी का जो डिमांड है, ये bihar की आधी आबादी का ही डिमांड है। और महिलाओं के कहने पर ही, महिलाओं के सुझाव पर ही bihar के मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी ने इसको bihar में लागू किया। bihar में शराबबंदी को समाप्त करने की दिशा में पहल की और उसी का फलाफल है कि आज bihar में शराबबंदी है। लेकिन छिटपुट जो घटनाएं हो रही है उसके चलते हम सब लोग दुखी हैं, हम सब लोग मर्माहत हैं। लेकिन जीविका की दीदी आज भी लोगों को अवेयर करने में लगी है, लोगों को जानकारी देने में लगी है, लोगों को बताने में लगी है कि शराब किस तरह से नुकसान पहुंचा रहा है। अभी हम
कई जगहों पर सर, नालंदा हो, छपरा हो, कई जगहों पर जहरीली शराब का ही मामला आया है, तो लगता है कि जीविका दीदी को और एक्टिव होना होगा ताकि वैसे लोग जो इस शराब के गोरख धंधे में लगे हैं, जहरीली शराब पहुंचाने का काम करने, वैसे लोगों पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई हो।
देखिए, कड़ी कार्रवाई तो हो रही है और कड़ी कार्रवाई होगी भी, और ऐसे घटना की पुनरावृत्ति पुनः नहीं हो इसकी पूरी कोशिश सरकार के तरफ से भी किया जाएगा। आप देख रहे हैं कि सर
जीविका दीदी की भी जिम्मेवारी और बढ़ेगी। कई महत्वपूर्ण जिम्मेवारी आप विभाग ने फैसला लिया है क्या देने का।
देखिए, जीविका आज में उसके बारे में हमारी जीविका की दीदियाँ इस तरह से लोगों तक पहुँच रही है और लोगों के बीच में काम कर रही है और लोगों को अवेयर करने में लगे हैं। लेकिन लोग उनका सहयोग और उनका समर्थन भी बहुत तेज़ी के साथ कर रहे हैं।
बिल्कुल, जीविका दीदी लगातार शराबबंदी ही नहीं बल्कि जो तमाम सामाजिक सुधार के काम हो रहे हैं उसमें भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रही है, लोगों को जागरूक कर रही है और आने वाले समय में विभाग भी जीविका दीदियों को और बड़ी जिम्मेवारी देने की योजना बना रहा है। कैमरा सुनील के साथ अनिश कुमार, kashish news, पटना।